Hello दोस्तों, आज की इस video में हम चार स्मॉल कैप डेप्ट फ्री कंपनी के बारे में डिस्कस करूंगा जो कि फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एंड बिजनेस भी कंपनी का बढ़िया है। और दोस्तों, video स्टार्ट करने से पहले आपसे एक बात कहना चाहूँगा, अगर आप चलते हुए ट्रेन में चढ़ने की कोशिश करोगे तो आपका पैर फिसल जाएगा एंड आप गिर जाओगे और उसके बाद आपको चोट आएगा। इसी तरीके से अगर आप stock market में किसी ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करते हो जो कि अपनी ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रही है तो आपको वहाँ पे जनरली लॉस ही देखने को मिलेगा, क्योंकि जब कोई स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास रीच करता है तो लोग उसमें प्रॉफिट बुकिंग करता है एंड जब लोग प्रॉफिट बुकिंग करेगा तो थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिलेगा और आपको लॉस होगा। इसलिए दोस्तों आपको उस टाइम पे इन्वेस्ट करना है जब कोई स्टॉक थोड़ा बहुत करेक्शन या फिर डिस्काउंट प्राइस पे आपको मिले। आपको उस टाइम पे इन्वेस्ट नहीं करना है जब कोई स्टॉक अपने हाई के बाद हाई ब्रेकआउट करते जा रहा है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। तो इसीलिए आज की इस video में हम जो स्टॉक कवर करेंगे वो अपनी ऑल टाइम हाई से थोड़ा बहुत करेक्शन में देखने को मिला है एंड इस टाइम पे काफ़ी अट्रैक्टिव प्राइस पे ये सारा स्टॉक आपको मिल रही है। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। हमारे लिस्ट में जो फर्स्ट नंबर का कंपनी है इसका नाम है Jyoti resins and adhesives limited. ये company synthetic resin adhesives manufacture करता है एंड ये कंपनी यूरो 7000 नाम का एक ब्रांड है, उसके अंदर various types of wood adhesives manufacture करता है जो कि 2006 में लॉन्च हुआ था एंड ये इंडिया का second largest wood selling adhesives brand है रिटेल सेगमेंट में। कंपनी के मार्केट कैप 1800 करोड़ का स्मॉल कैप कंपनी है। कंपनी की R O C 72% and R O E 55% काफ़ी बढ़िया है। उसके साथ साथ प्रमोटर होल्डिंग इसका 50% है। डेप्ट टू इक्विटी इसका ज़ीरो है, डेप्ट फ्री कंपनी है। कंपनी के पॉजिटिव फैक्ट देखें तो कंपनी अपनी डेप्ट को रिड्यूस किया है एंड कंपनी 113% की सी ए जी आर मेंटेन किया है लास्ट फाइव ईयर से एंड गुड सेल्स भी यहाँ पे मेंटेन किया है लास्ट थ्री ईयर से जो कि 43% है। सेल्स देखें तो कंपनी का 2019 से लेकर कंपनी लगातार अपनी सेल्स को इंक्रीज़ करते जा रहा है। अब सेल्स बढ़ेगा तो प्रॉफिट भी बढ़ेगा, प्रॉफिट भी कंपनी की 2019 से लगातार यहाँ पे इंक्रीज़ होता हुआ देखने को मिला है। 2019 में 2 करोड़ था एंड अब रिसेंट ईयर में देख सकते हो 46 करोड़ का हो चुका है अपनी प्रॉफिट। होल्डिंग देखें तो प्रमोटर के साथ साथ एफ आई भी अपना इंटरेस्ट इस स्टॉक में दिखा रहा है। अभी इस स्टॉक का करंट प्राइस चल रहा है 1555 एंड कंपनी 1995 को मार्केट में लिस्टेड हुआ था, तब से लेकर आज तक कंपनी लगभग 30,000% का रिटर्न जनरेट करके दिया है। तो बहुत एक ह्यूज ये नंबर होता है। अगर आप टेन थाउजेंड रुपीज़ लगा 1995 में तो आपका वो टेन थाउजेंड रुपीज़ अभी थर्टी लाख के अराउंड हो जाता है। खैर वो बात तो छोड़ ही दो। तो इसका पाँच साल का रिटर्न हम देखें तो six thousand three hundred percent, एक साल का रिटर्न कंपनी का 31% है। एंड कंपनी अपनी ऑल टाइम हाई से बहुत ही एक अच्छा खासा डिस्काउंट प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, लगभग 10% से भी ज़्यादा। तो आप इस टाइम पे स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए सोच सकते हो। एंड कंपनी अभी यहाँ पे कंसोलिडेट भी किया है और इसी जोन पे ट्रेड कर रही है। सेकेंड नंबर की कंपनी की नाम है ड्रीम फॉक्स सर्विसेज लिमिटेड। ये कंपनी 2008 में 24 अप्रैल को इस्टेब्लिश हुआ था। एयरपोर्ट की सर्विसेज प्रोवाइड करता है, बेसिकली कंपनी का यही बिजनेस है। एंड 100 प्लस कंट्रीज़ में कंपनी की बिजनेस अवेलेबल है। 2800 करोड़ का मार्केट कैप है, स्मॉल कैप कंपनी है। पीई रेशियो इसका 37 है, जबकि इसका इंडस्ट्री का पीई 35 है। वैल्यूएशन थोड़ा ज़्यादा है, फ्यूचरिस्टिक स्टॉक है इसलिए। उसके बाद आर ओ सी ई इसका 76 है, आर ओ ई इसका 60 है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। डेप्ट टू इक्विटी यहाँ पे 0.01 है, जो कि डेप्ट फ्री कंपनी कंसिडर किया जाता है। कंपनी की सेल्स की बात करें तो 2019 में कंपनी की सेल्स अच्छा था, उसके बाद भी 2020 में इंक्रीज़ हुआ था। एंड जो कंपनी की प्रॉब्लम आया था 2021 में बहुत ही डिक्रीज़ हुआ था अपनी सेल्स को, यहाँ पे क्रैश हो गया था। उसके बाद से 2022 से कंपनी फिर से बाउंस बैक किया है एंड अपनी सेल्स को पहले से ज़्यादा कर चुका है। और सेल्स बढ़ेगा तो प्रॉफिट भी बढ़ेगा। प्रॉफिट में देखिए यहाँ पे 2021 में हमें माइनस में चला गया था, यहाँ पे देखने को मिल रहा है। उसके बाद कंपनी देखिए 2022 से अपनी प्रॉफिट को भी बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ कर चुका है। होल्डिंग देखें तो प्रोमोटर के पास 66% की स्टेक है, एफआई के पास 5% की स्टेक है। पिछले क्वार्टर से थोड़ा बहुत यहाँ पे डिक्रीज़ किया है, बहुत ही ज़्यादा कह सकते हो। एंड डीआई ने भी अपनी स्टेक को रिड्यूस किया है, जो कि एक नेगेटिव पॉइंट होता है कंपनी के लिए। लेकिन ये फ्यूचरिस्टिक स्टॉक है, फ्यूचर में कंपनी अच्छा ही करेगा ऐसा एक्सपेक्ट किया जाता है, क्योंकि कंपनी की बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा है। अभी कंपनी की प्राइस चल रहा है five hundred forty rupees and company यहाँ पे सितंबर मंथ में 2022 में मार्केट में लिस्टेड हुआ था। एक साल में कंपनी 42% रिटर्न जनरेट करके दिया है शेयर होल्डर्स को एंड कंपनी अपनी ऑल टाइम हाई से 31% करेक्शन में देखने को मिल रही है। एंड यहाँ पे कंपनी कंसोलिडेट किया है बहुत देर तक। अगर इसका ब्रेकआउट देखने को मिल, मिल जाता है हमें तो कंपनी बहुत ही अच्छा रैली ऊपर की तरफ दिखा सकती है। तो आप ब्रेकआउट की वेट भी कर सकते हो या फिर थोड़ा बहुत क्वांटिटी यहाँ पे एड ऑन कर सकते हो। थर्ड नंबर स्टॉक का नाम है Refex industries limited. Company refrigerant gases का मैन्युफैक्चर और रीफिलर है, जो कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन के लिए रिप्लेसमेंट किया जाता है। मार्केट कैप इसका 1300 करोड़ का है, स्मॉल कैप कंपनी है। स्टॉक का पी देखे तो 10 का है, जबकि इसका इंडस्ट्री का पी यहाँ पे 41 का है। बोल सकते हो बहुत ही अच्छा वैल्यूएशन पे कंपनी यहाँ पे बहुत ही सस्ता वैल्यूएशन पे मिल रही है। उसके बाद कंपनी की यहाँ पे आर ओ सी ई देखे तो 48%, आर ओ ई 46 परसेंट बहुत ही अच्छा है। डेप्ट टू इक्विटी यहाँ पे 0.39 है, डेप्ट फ्री कंपनी है। होल्डिंग देखे तो प्रोमोटर के पास 53 परसेंट की स्टेक है और एफआई और डीआई भी यहाँ पे अपनी इंटरेस्ट दिखा रहा है धीरे धीरे एंड बाकी जो स्टेक है पब्लिक के पास है। सेल्स कंपनी की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बहुत अच्छा हो रही है। 2018 में 78 करोड़ का सेल्स हुआ था, उसके बाद 2019 में 463 एंड ये बढ़ते बढ़ते अभी रिसेंट ईयर में 1600 सेल्स हो चुका है। प्रॉफिट भी कंपनी की यहाँ पे ज़बरदस्त हो रही है। प्रॉफिट कंपनी की 2018 में 0.94 करोड़ का हो रहा था, 19 में यहाँ पे कंपनी प्रॉफिट 31 करोड़ का हो चुका है। बहुत ही मैसिव जंप देखने को मिला है एंड तीन साल कंपनी यहाँ पे थोड़ा बहुत सेल प्रॉफिट यहाँ पे कर रहा था, लेकिन लास्ट ईयर में कंपनी की प्रॉफिट में बहुत ही मैसिव जंप हमें देखने को मिला है। अभी ये कंपनी की करंट प्राइस चल रहा है five hundred eighty nine rupees. Company two thousand nine में दिसंबर मंथ में मार्केट में लिस्टेड हुआ था एंड तब से लेकर कंपनी आज तक 1600 परसेंट रिटर्न जनरेट करके दिया है। पाँच साल का रिटर्न कंपनी का 2800 परसेंट, एक साल का रिटर्न कंपनी की 139 परसेंट। रिटर्न के मामले में कंपनी ज़बरदस्त है एंड कंपनी अपनी ऑल टाइम हाई से यहाँ पे बहुत ही अच्छा करेक्शन पे देखने को मिला है, लगभग 30 परसेंट करेक्शन में देखने को मिला है। तो यही मौका है स्टॉक में इन्वेस्ट करने का, थोड़ा बहुत पैसा आप यहाँ पे इन्वेस्ट करने के लिए सोच सकते हो। फोर्थ नंबर की कंपनी की नाम है आइस मेक रेफ्रिजरेशन लिमिटेड। ये कंपनी 1993 को एस्टेब्लिश हुआ था। Company basically customized cooling solution और कूलिंग स्टोरेज प्रोवाइड करता है, जैसे कि cold rooms, freezers, commercial and industrial refrigeration system, chilling plants and etcetera. Market cap company का ट्रिपल नाइन करोड़ का है। स्टॉक का पी देखे तो 43 है, जबकि इसकी इंडस्ट्री का पी इसका 39 है। वैल्यूएशन की कंपैरिजन में कंपनी यहाँ पे महंगा मिल रहा है। स्टॉक का आर ओ सी ई यहाँ पे 36 है, आर ओ ई 29 है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। प्रमोटर होल्डिंग 74 परसेंट है, उसके साथ साथ डेप्ट टू इक्विटी 0.31 है, डेप्ट फ्री कंपनी है। सेल्स की बात करें तो 2019 से लेकर 2021 में कंपनी की सेल्स यहाँ पे फ्लैट था एंड तीन साल से कंपनी की सेल्स यहाँ पे इंक्रीजिंग होते हुए देखने को हमें मिल रही है। उसके बाद प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट भी कंपनी की यहाँ पे 2019 से लेकर 2021 में घट रहा था एंड तीन सालों से कंपनी की प्रॉफिट यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। एंड यहाँ पे कंपनी की जो रिसेंट साल में जो प्रॉफिट हुआ है 20 करोड़ का, ये कंपनी की पिछले चार साल में जो प्रॉफिट किया था उससे भी बहुत ही ज़्यादा आप बोल सकते हो। अभी कंपनी की करंट प्राइस चल रही है सिक्स हंड्रेड थर्टी थ्री रुपीज़। कंपनी यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी में मार्केट में लिस्टेड हुआ था, तब से लेकर आज तक कंपनी 807 परसेंट की रिटर्न जनरेट करके दिया है। कंपनी की एक साल की रिटर्न यहाँ पे 163 परसेंट है एंड कंपनी अपनी ऑल टाइम हाई से 10 परसेंट तक यहाँ पे गिरावट दिखाया है एंड अपनी सपोर्ट के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रही है। तो इस प्राइस पे इन्वेस्ट करने की एक अच्छा खासा मौका आपके लिए हो सकता है। आप चाहो तो इस लेवल पे स्टॉक को खरीदारी करने के लिए सोच सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो इतना तक ही है। अगर वीडियो को पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।